हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Savita creative fashion में। आज मैं इस वीडियो में मैक्सी बनाने वाली हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहले कपड़े को हमें इस तरीके से डबल फोल्ड करना है। फोल्ड करने के बाद हमें एक और फोल्ड करना है। इस कपड़े को हमें उतना ही फोल्ड करना है जितना कि आपका शोल्डर है और प्लस जितना भी लंबाई आपको रखना है स्लीव का। तो यहाँ पे मेरा 15 इंच लेंथ है शोल्डर का। तो यहाँ पे मैंने तो मैं यहाँ पे शोल्डर सेवन एंड हाफ इंच रख रही हूँ और दस इंच मैंने यहाँ पे स्लीव के लिए लिया है। उसके बाद हमें नेक की मार्किंग करनी है। तो नेक विड्थ मैंने थ्री एंड हाफ इंच लिया है और जो नेक मैंने लिया है वो पाँच इंच लिया है। आप चाहें तो फ्रंट और बैक दोनों का अलग अलग नेक रख सकती हैं। मैंने यहाँ पे दोनों सेम ही रखा है। तो इस तरीके से नेक की कटिंग कर देंगे। नेक की कटिंग करने के बाद हमें साइड से इस तरीके से गोलाई में मार्किंग करके कट कर लेना है। यहाँ पे मैंने दो इंच ऊपर की साइड में मार्क किया था और उस मार्किंग से हमें इस तरीके से कट करके निकाल देना है। उसके बाद हम नेक के लिए तिर्यक पट्टी कट करके इस तरीके से निकाल लेंगे और उसके बाद सारी पट्टियों को हमें जोड़ लेना है। जोड़ने के बाद हम नेक पे इस तरीके से रखते हुए किनारे पर हम सिलाई चलाएंगे और सिलाई चलाने के बाद इसको कट लगा देना है। कट लगाने के बाद हमें कपड़े को पलट करके इस प्रकार से पट्टी को स्टिच कर देना है। और उसके बाद देखिए मैंने यहाँ पे चारों तरफ से किनारे पर भी फोल्ड करके स्टिच कर लिया है और नेक को भी स्टिच कर लिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे डेढ़ इंच की पट्टी कट की है और उसको हमें फोल्ड करके इस प्रकार से स्टिच कर लेना। दोनों पट्टियों को अटैच करने से पहले हमें सेंटर में इस प्रकार से मार्क कर लेना है। उस मार्किंग पे हमें कज बना लेना है। और उसके बाद मैं यहाँ पे फिफ्टीन इंच की दूरी पर शोल्डर की साइड से मार्क कर रही हूँ और इसी पे मैं यहाँ पे पट्टी को स्टिच करूँगी। उसके बाद हमें जितनी भी दूरी पर सिलाई चलानी है हमें किनारे पर, उतनी दूरी पर हम यहाँ पे मार्क कर लेंगे। और चेस्ट राउंड के अनुसार ही हमें यहाँ पे पट्टी को तैयार करना है। और उसके बाद हमें इसको इस पे निशान जहाँ से हमने लगाया है, यहाँ पे देखिए मैंने सेंटर में कज बना लिया है। तो यहाँ पे पट्टी अटैच करने से पहले हमें कज बना लेना है। उसके बाद हमें यहाँ पे फ्रंट और बैक दोनों में हमें पट्टी इस तरीके से स्टिच कर देना है। किनारे पर हमें स्टिच करना है और दोनों सेंटर पे हमें और चौड़ाई में जो हमारी पट्टी है वहाँ पे हमने इसकी सिलाई जो है वो छोड़ दी है ताकि हम उसमें डोरी डाल सकें। और जो हमने कज बनाया है वो डोरी के लिए ही हमने कज बनाया है इसमें। और उसके बाद हमें कपड़े को क्या करना है, सीधी साइड में फोल्ड कर सीधी साइड में फोल्ड कर लेना है। और फोल्ड करने के बाद सबसे पहले हम आर्म होल की मार्किंग करेंगे। तो मैं यहाँ पे आर्म होल के लिए दस इंच की दूरी पर मार्क कर रही हूँ। और उसके बाद जो चेस्ट है उसका फोर्थ भाग लेना है और उसमें मैंने एक इंच से डेढ़ इंच लूजिंग रखा है।
और आप ये चेक कर लें, नीचे की जो पट्टी हमने अटैच कर ली है वो स्टिच ना हो जाए, उसमें हमारा आधा इंच या एक इंच का गैप होना चाहिए। और उसके बाद सेम उसी प्रकार से हमें कमर के लिए और हिप राउंड के लिए भी मार्किंग करना है। और नीचे से मैं यहाँ पे दो इंच की दूरी पर मार्क कर रही हूँ और नीचे से मैंने दो इंच की दूरी पर ही आ, कपड़े को थोड़ा सा छोड़ दिया है। और उसके बाद जितनी भी दूरी पर हमने मार्किंग की है उतनी दूरी पर हमें सिलाई चला लेनी है। और सेम इसी प्रकार से हम दूसरे वाले साइड में भी मार्क करके उसको स्टिच कर लेंगे। और उसके बाद हमें डोरी सिल करके या फिर आप अलग से भी डोरी इसमें डाल सकती हैं। तो इस तरीके से इसमें हम डोरी को डाल देंगे और इस प्रकार हमारा ये मैक्सी बनकर तैयार हो चुका है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you so much for watching this video.